Sarfaraz Ahmed Pakistan cricket का एक बड़ा चेहरा, पूर्व pakistan के कप्तान और 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी pakistan को दिलाने वाले sarfaraz ahmed। हम इस वीडियो में बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपसे कुछ देर पहले ही cricket pakistan की तरफ से एक नोट जारी होता है, एक आर्टिकल आता है जिसमें यह बताया जाता है कि sarfaraz ahmed ने pakistan छोड़ दिया है। जी हां, sarfaraz ahmed अब इंग्लैंड के लंदन में शिफ्ट हो गए हैं और sarfaraz अब चर्चाएं शुरू हो गई है सोशल मीडिया पे, इस बात का जिक्र लोगों ने शुरू करना शुरू कर दिया है लोगों ने कि क्या sarfaraz ने pakistan cricket को छोड़ दिया है, क्या sarfaraz अब pakistan से दूर हो गए, क्योंकि देश तो छोड़ ही चुके हैं, लेकिन क्या pakistan की cricket छोड़ चुके हैं sarfaraz? क्योंकि sarfaraz जो है अपनी पूरी फैमिली के साथ लंदन में जाकर शिफ्ट हो गए हैं। और इस वक्त की जो यही खबर है, देखिए cricket pakistan की तरफ से एक आर्टिकल आता है, Sarfaraz Ahmed leaves Pakistan in disheartened. तो sarfaraz जो है कहीं ना कहीं अपने फ्यूचर को लेकर, वहां अपने करियर को लेकर इन्हें pakistan में होपलेस नजर आ रहे हैं और वहां कोई उम्मीद इन्हें नहीं दिखाई दे रही है। यही वो वजह है कि sarfaraz अब pakistan छोड़कर लंदन में शिफ्ट हो गए हैं। और ऐसी भी रिपोर्ट सामने आ रही है कि sarfaraz ahmed जो है अब जो है वहीं पे चुकी रहेंगे, वहीं पे शिफ्ट होंगे। इसके बाद क्या कुछ और इस खबर में निकलकर सामने आया वो हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले एक वो पूरी खबर बताते हैं cricket pakistan ने क्या कुछ लिखा है अपने आर्टिकल में और क्या कुछ नोट आया है। तो इसमें cricket pakistan के वो नोट्स आपको हम अभी दिखाएंगे। ये नोट्स देखिए आप, the former captain of the national cricket team Sarfaraz Ahmed has left Pakistan. According to report, Sarfaraz feeling disheartened and hopeless about the future has decided to leave Pakistan. He has moved to London, United Kingdom with his wife and two children. तो पूरी फैमिली के साथ हमने आपको बताया sarfaraz ahmed London में शिफ्ट हो गए हैं और जो है कहीं ना कहीं sarfaraz जो है according to source, despite feeling disappointed about the future, Sarfaraz Ahmed is keen to maintain his connection with Pakistani cricket. He will participate in the Pakistan Super League PSL season 9 matches and represent Quetta Gladiators. तो ये cricket pakistan की तरफ से बताया गया कि फिलहाल तो वो शिफ्ट हो गए लंदन में, pakistan को छोड़ चुके हैं, लेकिन जो है जब पीएसएल अगले महीने फरवरी में शुरू हो रहा है तो वापस से क्वेटा ग्लैडिएटर्स के लिए कप्तानी करते हुए sarfaraz वहां पीएसएल में आपको दिखेंगे, तब वो वापस आ जाएंगे। दरअसल हाल ही में हमने देखा है जब pakistan की टीम ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर जाती है, तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में महज एक टेस्ट मैच sarfaraz को खेलने को मिलता है, जिसमें पहली पारी में तीन रन और दूसरी पारी में वो चार रन बनाते हैं, बल्ले से कुछ खास कर नहीं पाते और यही वो वजह है। तो अब इसके पीछे sarfaraz लंदन शिफ्ट क्यों हो रहे हैं, कई तरह की चर्चाएं लोग सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, लेकिन इन सबसे अलग हम जो आपको बता रहे हैं, sarfaraz जो है चूंकि लंदन में है और चेतेश्वर पुजारा की राह पर ही वो चल पड़े हैं। क्यों? क्योंकि काउंटी cricket sarfaraz ahmed वहां आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। पहले भी यॉर्कशायर के लिए sarfaraz वहां काउंटी खेल चुके हैं। अब बड़ा सवाल यही है, क्या sarfaraz अपने cricket को बेहतर करने के लिए, क्या अपनी बैटिंग स्किल को और बेहतर करने के लिए वहां गए हैं, क्या वो काउंटी में खेलने के लिए लंदन गए हैं, या वाकई कहीं ना कहीं जो है pakistan cricket से जो है अब इनकी नाराजगी बढ़ती जा रही है, क्योंकि इन्होंने कहा है कि इन्हें pakistan में जो है अपने करियर को लेकर ये होपलेस है और कुछ बहुत ही निराश चल रहे हैं और कुछ उम्मीद वहां उन्हें नजर नहीं आ रही है। तो अब सवाल यही है, क्या sarfaraz ahmed वहां काउंटी खेलने गए हैं या वाकई अब pakistan वो छोड़ चुके हैं और pakistan cricket के लिए खेलते हुए आपको नहीं दिखेंगे? इस पे अभी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। तो लेकिन ये इतना कंफर्म है कि पीएसएल में आपको वापस आते हुए दिखेंगे। तो इस वक्त यही कुछ ब्रेकिंग थी, लेकिन आपको क्या कुछ लगता है sarfaraz ahmed को लेकर? क्या sarfaraz ahmed की तरफ से ही गलती है, उनके तरफ से वो रन नहीं आ पा रहे, वो बड़ी पारी नहीं आ रही है, इस वजह से बाहर किया गया, या वाकई sarfaraz ahmed के साथ गलत किया गया? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।